नमस्कार दोस्तों 10 मई 2022 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। लगभग पाँच आर्टिकल्स मैं यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। कुछ टॉपिक्स थोड़े से रिपीटेड हैं, एक ओवरऑल होलिस्टिक रिवीजन आपका यहाँ पे हो जाएगा और कुछ तीन टॉपिक्स यहाँ पे बहुत यूनिक और नए हैं। जैसे एक टॉपिक है यहाँ पे द इंपॉर्टेंस ऑफ एमिग्रेंट्स, वो लोग जो कि इंडिया छोड़ के बाहर जाते हैं, चाहे वो पढ़ने लिखने वाले बच्चे हों या खासकर नौकरी करने वाले लोग हों, वो इंडिया के लिए इतने ज्यादा क्यों इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कुछ बड़े अच्छे फैक्टर्स बताए गए हैं कि जितने रेमिटेंसेस आते हैं इंडिया के अंदर सालाना, उतनी तो हमारे यहाँ पे एफडीआई नहीं आती है और ये रेमिटेंसेस बहुत स्टेबल हैं। इस कंटेक्स्ट में हमें क्या करना चाहिए उन लोगों के लिए जो देश छोड़ के बाहर के देशों में जाके काम करते हैं, इसके बारे में व्यू पॉइंट दिया हुआ है, इस पर्टिकुलर न्यूज को समझने की कोशिश करेंगे। फिर भैया Power crisis शॉक, ये जो इलेक्ट्रिसिटी कट्स ओवरऑल इंडिया में देखने को मिल रहे हैं, इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? भाई देखिए, पिछले कुछ सालों में ऐसे इलेक्ट्रिसिटी कट्स देखने को मिले नहीं, हमारे पास इनफ पावर प्रोडक्शन थी, लेकिन बीच में ऐसा क्या हो गया कि इतने सारे इलेक्ट्रिसिटी कट्स हो गए, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? ये डिस्कॉम्स की कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कोल इंडिया लिमिटेड की कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पावर जनरेटर्स की कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसके बारे में कुछ व्यू पॉइंट्स दिए गए, इसको देखेंगे। फिर एक आर्टिकल है इंडिया जर्मन टाइज को लेके। अब मैं बोलूँगा कि देखिए इस आर्टिकल में ऑथर ने कुछ बहुत ज्यादा कंक्रीट नहीं बताया है। शांति मैरी डिसूजा जी ने इस आर्टिकल को लिखा है। अब ये थोड़ा बहुत बता रही है कि इंडिया जर्मनी के साथ कैसे टाइज कर रहा है, यूरोप के साथ कैसे कर रहा है, रशिया के साथ कैसे कर रहा है, मतलब कोई बहुत कॉन्क्रीट कंक्लूजन यहाँ पे नहीं दिया, बस कुछ फैक्ट्स बता दिए और आगे बढ़ गई। ठीक है, इस आर्टिकल को देख लेंगे, कुछ बहुत अलग तो नहीं है इस आर्टिकल में। फिर सिख सेपरेटिज्म से रिलेटेड कुछ अलार्म बेल्स बज रही हैं, मतलब कि हिमाचल प्रदेश लेजिस्लेटिव असेंबली के बाद कुछ खालिस्तानी झंडे लग गए, वो न्यूज तो देखो आपने सुनी होगी, काफी वायरल हुई है। तो अब इस कंटेक्स्ट में खालिस्तानी जो एजेंडा है, जो ऑलरेडी दबा हुआ है, डेड एजेंडा जिसको माना जाता है, फिर से उठता हुआ नजर आ रहा है। कितना उठता हुआ नजर आ रहा है, सरकार को क्या करना चाहिए, इसके बारे में बात की गई है। और रशिया यूक्रेन वॉर के रिस्पेक्ट में एक और व्यू पॉइंट दिया गया है, इसके बारे में देखेंगे। तो कुल मिला के पाँच आर्टिकल्स हम डिस्कस करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक बटन दोस्तों, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप पे आपको लेक्चर्स की पीडीएफ साथ साथ लेक्चर की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। दोस्तों हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के और सुपर thanks दबा के हेल्प करें। सारी की सारी videos free of cost available है, कोई भी पेड कोर्स यहाँ पे नहीं चलता है, तो आपकी ज्वाइन और सुपर thanks button दबाने से काफी मदद मिलती है। चलिए शुरुआत करता हूँ। सबसे पहला आर्टिकल जो मैं डिस्कस करूंगा वो है इंपॉर्टेंस ऑफ एमिग्रेंट्स। लाइक और शेयर कर देना video के एंगेजमेंट के लिए। अक्सर अगर हम लोग सुनते रहते हैं कि भाई यूएस की जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, जैसे गूगल हो गई, ट्विटर हो गई, याहू हो गई, यहाँ पे जो इंडियन ओरिजिन के एग्जीक्यूटिव्स है काम कर रहे हैं। वो अलग बात है कि वो अब अमेरिका के नागरिक बन चुके हैं, ग्रीन कार्ड सिटीजनशिप उनको मिल चुकी है अमेरिका की, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं इससे ये चीज पॉइंट आउट होती है कि जो इंडियंस हैं वो किस प्रकार से यूएस और बाकी देशों की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। यूएस ही नहीं, यूरोप और दुनिया के बहुत से देशों में इंडियंस एक बहुत मेजर रोल प्ले कर रहे हैं।
अब इस कंटेक्स्ट में ये जो हाईली स्किल्ड क्राउड है, इसकी तो तारीफ की जाती है, लेकिन जो इंडिया का सेमी स्किल्ड माइग्रेंट लेबर है, इसकी ज्यादा तारीफ नहीं की जाती। और यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि इनकी भी तारीफ करने की जरूरत है। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का डाटा उठा के देखें तो लगभग तेरह दशमलव चार मिलियन नॉन रेजिडेंट इंडियंस, लगभग एक करोड़ चौंतीस लाख लोग काम कर रहे हैं देश से बाहर, और उसमें आप कह लो कि लगभग चौसठ परसेंट रहते हैं गल्फ कॉपरेशन काउंसिल की कंट्रीज में। नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ गल्फ कॉपरेशन कंट्रीज में कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं। यूएई, सऊदी अरेबिया, कुवैत कुछ नाम है। लगभग 90 percent Indian migrants GCC countries में है, जो कि लो और सेमी स्किल्ड वर्कर्स हैं। तो जितने भी माइग्रेंट्स इंडिया के बाहर गए हैं उसमें जो लो और सेमी स्किल्ड वाला तबका है उसका 90% जीसीसी कंट्रीज में। ये बोलता है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का एक एस्टिमेट। और भी बहुत से इंडियंस है यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा में, but US, UK, Australia, Canada में अगर आप जाते हो ना, तो अगर आप हाईली स्किल्ड लॉट को बिलोंग करते हो तो ही वहां पे आपको वीजा या एंट्री मिलती है, नहीं तो बहुत मुश्किल से यूएस, यूके जैसी कंट्रीज लेती हैं। यूके तो बहुत ही खैर मुश्किल है वीजा के रिस्पेक्ट में देखा जाए तो। यूके वाले तो डेढ़ शाणे हैं, आपको बुलाएंगे, अपनी यूनिवर्सिटीज में पढ़वाएंगे, आपका पैसा ले लेंगे पढ़ाई का, बाद में वीजा भी नहीं देंगे। कम से कम यूएस और कनाडा में यह तो है कि पढ़ाने के लिए बुलाते हैं तो कम से कम नौकरी का वीजा दे देते हैं। बहरहाल अब हाई रेमिटेंसेस, जो लोग बाहर जाते हैं, ठीक है ना, वहां जाके काम करते हैं, वो अच्छा खासा पैसा भेजते हैं। अगर आप देखो तो इंडिया के लगभग 25 लाख वर्कर्स जो कि दुनिया के दूसरे हिस्सों में बसे हुए हैं, वहां के एम्प्लॉयमेंट वीजा है उनके पास, वो उस देश की इकोनॉमी को बिल्डअप करने में तो रोल प्ले ही कर रहे हैं, साथ साथ वो इंडिया के सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस को भी इंप्रूव करने में रोल प्ले कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उन मार्केट्स में वो जो भी पैसा कमाते हैं उसको इंडिया में भेजते हैं through remittances. National statistical office की एक रिपोर्ट निकल के आई थी जिसने ये बोला था कि वो अर्बन और रूरल हाउस होल्ड, मतलब इंडिया के अर्बन इलाकों का एक घर और रूरल इलाकों का एक घर, अगर उस घर में रेमिटेंस के थ्रू कुछ पैसा आता है तो उस घर के सोशो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स अच्छे होंगे। आप कह सकते हो कि एक अर्बन इलाके में अगर कोई, देखिए अर्बन इलाके का मान लीजिए कोई एक घर है और वहां से कोई एक इंडिविजुअल है जो कि बाहर की कंट्री में काम करने गया है, तो वो कुछ ना कुछ पैसा भेजेगा। तो एक अर्बन इलाके की घर की बाकी अर्बन इलाकों के घर से 23% फाइनेंशियल सिचुएशन अच्छी होगी, क्योंकि उसके घर में कोई एक ऐसा इंडिविजुअल है जो कि बाहर के देश में जाके काम कर रहा है और पैसा भेज रहा है। और same number is 8% for rural households. अगर रूरल हाउस होल्ड का कोई एक इंडिविजुअल बाहर के देशों में जाके काम कर रहा है तो उस पर्टिकुलर हाउस होल्ड की फाइनेंशियल कंडीशन बाकी हाउस होल्ड से 8% ज्यादा होगी। मतलब रेमिटेंस रिसीविंग हाउस होल्ड्स की फाइनेंशियल कैपेबिलिटी बाकी एवरेज से थोड़ी अच्छी है, ये यहाँ पे बताया जा रहा है। वर्ल्ड बैंक ग्रुप की रिपोर्ट है 2021 की, जो एनुअल रेमिटेंसेस भेजे गए इंडिया के अंदर वो थे 87 मिलियन डॉलर 2021 में, सबसे ज्यादा पूरी दुनिया में। इसके बाद आता है चाइना का नंबर 53 बिलियन डॉलर, मैक्सिको का 53 बिलियन डॉलर, फिलीपींस का 36 बिलियन डॉलर, इजिप्ट का 33 बिलियन डॉलर।
अगर आप देखो तो 2021 में 2020 के कंपैरिजन में इंडिया के अंदर रेमिटेंसेस 4.6 परसेंट ज्यादा आई। और ये बताने में आपको कोई हर्ज नहीं होना चाहिए कि जो रेमिटेंसेस इंडिया के अंदर आती हैं वो जितनी सालाना एफडीआई आती है, फॉरेन डायरेक्ट ये इन्वेस्टमेंट, उससे ज्यादा तो रेमिटेंसेस आती है इंडिया के अंदर। मतलब इंडिया के अंदर रेमिटेंसेस रेगुलर बेसिस पे सालाना फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट से ज्यादा आती है। ये एक बड़ा ही पॉजिटिव इंडिकेटर है, आप यहाँ पे बड़े आराम से बोल सकते हो। अगर जीडीपी के परसेंटेज की तरह देखा जाए तो इंडिया में जितनी रेमिटेंस आ रही है वो हमारी जीडीपी का तीन परसेंट है। लेकिन यही नंबर अगर आप नेपाल पाकिस्तान के लिए देखोगे तो नेपाल में जितनी रेमिटेंस आ रही है वो नेपाल की जीडीपी का चौबीस पॉइंट आठ परसेंट है, पाकिस्तान का बारह पॉइंट छह, श्रीलंका का आठ पॉइंट तीस, बांग्लादेश का साढ़े छह परसेंट। उसकी वजह यह है कि इंडिया की इकोनॉमी बहुत ज्यादा बड़ी है, इसीलिए जो 87 बिलियन डॉलर्स हैं जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा है वो भी as a percentage of GDP हमको कम नजर आते हैं। खैर ये एक अच्छी खबर है, हमारी इकोनॉमी बहुत बड़ी है। This is not a big news, this is not a bad news, this is a good news. हाँ, ये कहा जा सकता है कि अपनी इस बड़ी इकोनॉमी का भी एक मेजर हिस्सा अगर हम रेमिटेंसेस के थ्रू मंगा लें तो बढ़िया है। तो ये जो आज की डेट में थ्री परसेंट ऑफ जीडीपी इंडिया के अंदर रेमिटेंसेस आ रहे हैं, अगर ये आगे आने वाले समय में दस परसेंट हो जाए तो मजा आ जाए, ये ओवरऑल इस आर्टिकल में कहा जा रहा है। तो क्या हम लोग अपने रेमिटेंस को टेन परसेंट ऑफ जीडीपी कर सकते हैं, ये ओवरऑल एक चीज यहाँ पे बताई जा रही है। ठीक है, अब देखिए रेमिटेंसेस की तारीफी की जा रही है यहाँ पे। रेमिटेंसेस जो भेजने वाली कंट्रीज हैं उसके लिए भी अच्छा है, क्योंकि जो वर्कर जाके फॉरेन कंट्रीज में काम कर रहे हैं वहां की इकोनॉमी में एक रोल प्ले कर रहे हो, साथ साथ वहां से जो पैसा आ रहा है वो इंडिया की सोशल और इकोनॉमिक कंडीशंस को अच्छा कर रहा है। और कुल मिला के लेबर का जो यहाँ पे ओवरऑल एलोकेशन हो रहा है वो एक सस्टेनेबल तरीके से हो रहा है। जैसे फाइनेंसेस में भी क्या होता है, आप सारा पैसा किसी एक एसेट या एक इक्विटी में नहीं डालते हो, आप पैसे को डाइवर्सिफाई करते हो, ठीक है ना। जैसे कुछ पैसे को इक्विटी में डाल दिया, कुछ पैसे को म्यूचुअल फंड में डाल दिया, कुछ पैसे को फिक्स्ड डिपॉजिट में डाल दिया। उसी प्रकार से हमारे देश का जितना लेबर है उसको देश के अंदर लगाने के बजाय आपने थोड़ा बाहर की कंट्रीज में भेज दिया, जिससे हमारे यहाँ पर रेमिटेंसेस आ रही है। तो थोड़ा पैसा हम बाहर की कंपनी के मार्केट से इंडिया के अंदर बुला पा रहे हैं, तो ये एक अच्छी बात है, ठीक है भाई। अब बात यहाँ पे यह है कि अब ऐसे केसेस में अगर रेमिटेंसेस पॉजिटिव टर्म्स में निकल के आ रही हैं तो हमें वर्कर्स की जो रिक्रूटमेंट कॉस्ट होती है, नहीं बाहर के एम्प्लॉयर्स इंडिया से जो वर्कर्स रिक्रूट करते हैं उनकी रिक्रूटमेंट कॉस्ट को कम करना चाहिए। और एक वर्कर जितना पैसा खत्म करके फॉरेन मार्केट में जाके काम कर सकता है वो कॉस्ट, मतलब कॉस्ट ऑफ मोबिलिटी को हमें कम करने की जरूरत है। तो अगर हम कॉस्ट ऑफ मोबिलिटी और रिक्रूटमेंट कम कर पाते हैं तो आगे आने वाले समय में हम ज्यादा इंडियन वर्कर्स को देश के बाहर पूरी दुनिया में भेज पाएंगे। इससे होगा क्या, एक तो इंडिया की सॉफ्ट पावर बढ़ेगी, दूसरा इंडिया के अंदर रेमिटेंसेस बढ़ेंगी, तीसरा अंडर इंडिया के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम सॉल्व होगी।
ठीक है, हालाँकि जरूरी यह है कि भाई इनफॉर्मल और अनडॉक्यूमेंटेड माइग्रेशन नहीं होना चाहिए। जो भी माइग्रेशन हो रहा है, यहाँ पे एक एलिमेंट हम इग्नोर नहीं कर सकते, वो है ह्यूमन राइट्स का, एम्प्लॉय राइट का। जो इंसान इंडिया छोड़ के बाहर नौकरी करने जा रहा है उसके पास एक ग्रीवेंस रिड्रेसल पोर्टल होना चाहिए, जहाँ पे अगर उसे कुछ परेशानी होती है तो वो इंफॉर्मेशन दे सके और मदद पा सके। और इसके लिए देखिए तो 2015 में एक इंटीग्रेटेड ग्रीवेंस रिड्रेसल पोर्टल शुरू किया था भारत सरकार ने, जिसका नाम था मदद। इस पोर्टल पे 78,000 ग्रीवेंसेस रजिस्टर हुई, जिसमें से आप कह सकते हो कि 95% लगभग रिजॉल्व भी हो चुकी है। प्लस 2021 में भारत सरकार ने प्रपोज किया था एक नया इमिग्रेशन बिल, जिसके थ्रू इमिग्रेशन मैनेजमेंट किया जाएगा। जो भी इमिग्रेंट वर्कर्स देश छोड़ के बाहर जा रहे हैं उनकी मदद की जाएगी। इसमें जो ईसीआर कैटेगरी वाले वर्कर्स होते हैं, इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड वाले वर्कर्स होते हैं, बेसिकली ईसीआर वर्कर्स वो होते हैं जिन्होंने कक्षा 10 तक पास नहीं की है। तो अब अगर आपने कक्षा 10 पास नहीं की है तो आप पढ़े लिखे लॉट में तो नहीं आते हो, तो आप जो लोअर लेवल का काम होते हो वो करोगे जाके, जैसे प्लम्बिंग का काम हो गया, ड्राइवर का काम हो गया, कुक का काम हो गया। ऐसे भी बहुत से लोग इंडिया से बाहर जाते हैं नौकरी करने के लिए, और इनको हीन भाव से मत देखिए, ये बाहर जाके ज्यादा पैसा कमाते हैं। इंडिया के अंदर जो एक पोस्ट ग्रेजुएट इंजीनियर होगा ना, वो हो सकता है महीने का पचास हजार कमा रहा हो, और ये बाहर के मार्केट में आराम से एक लाख कमा लेते हैं। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं इन लोगों को वल्नरेबिलिटीज झेलनी पड़ती है, एक्सप्लॉयटेशन झेलना पड़ता है। इस एक्सप्लॉयटेशन से इनको बचाया जा सके, इसके लिए जो प्रपोज्ड इमिग्रेशन मैनेजमेंट अथॉरिटी है ना, इसको बनाने की जरूरत है, जो कि इमीडिएट बेसिस पे और आप कह लो कंटिन्यूअस बेसिस पे जो भी हमारी एम्बेसीज हैं दुनिया भर में उनके साथ कॉन्टैक्ट में रह सके, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के साथ कॉन्टैक्ट में रह सके, और ओवरऑल जो भी लोग मुसीबत में फंसे हैं, इंडिया से बाहर गए हैं, उनको मदद दी जा सके। देखो, जो स्किल्ड तबका होगा, जो हाई लेवल पे नौकरी करने को जा रहे हैं, अब I am Bangalore से बंदा पास आउट हुआ है, अहमदाबाद से, I am Calcutta से, और पहुँच गया कहाँ पे, न्यूयॉर्क में मेरिल लिंच में काम करने के लिए, तो अब उसको क्या ही सपोर्ट करोगे यार, वो करोड़ों में पैसा कमा रहा है, उसको कोई टेंशन नहीं है। हाँ, वर्क प्रेशर होगा वो एक अलग चीज है, बट कोई वल्नरेबिलिटी नहीं है, कोई दबाना नहीं, कोई एक्सप्लॉयटेशन नहीं है, उसको अच्छे पैसे मिल रहे हैं। लेकिन ये जो लोअर लेवल की जॉब करने वाले लोग होते हैं, इनको भाई lower level in the sense मतलब लो स्किल्ड जॉब्स, मतलब उसको किसी अदर सेंस में मत लीजिएगा, हर नौकरी हर काम काम होता है। वो शाहरुख खान का डायलॉग है ना कि धंधे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता, कुछ इस टाइप का समझ लीजिए। तो मतलब भारत सरकार को वो लोग जो कम पढ़े लिखे हैं, इनका एक्सप्लॉयटेशन फॉरेन मार्केट में ना हो, इस बात को सेफगार्ड करने की जरूरत है। इसीलिए जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी ये जो एमिग्रेशन बिल 2021 है इसको पक्का कर देना है। एमिग्रेशन मैनेजमेंट अथॉरिटी बनाने की जरूरत है। जो भी emigrants देश के बाहर जा रहे हैं उनको एक प्रिलिमिनरी ट्रेनिंग देना, उनका रजिस्ट्रेशन कराना, उनका स्किल अपग्रेडेशन करना, उनको दूसरे देश की भाषा सिखाना, ये भी जरूरत है। और ये सब चीजें उन पॉइंट पांच मिलियन स्टूडेंट्स के साथ भी की जा सकती है जो हर साल छोड़ के बाहर के देशों में पढ़ने के लिए जाते हैं। ठीक है भाई, तो ये ओवरऑल इस आर्टिकल में लिखा हुआ था। ठीक, चलिए अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं।
Relentless war, Russia should support UN secretary general peace mission and end the attacks. देखिए रिसेंटली कुछ अच्छी खबर निकल के आई, अब अच्छी भी है बुरी भी है। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने फाइनली एक रेजोल्यूशन को यहाँ पे पास करवाया जिसमें यूक्रेन का एक पीसफुल सॉल्यूशन ढूंढा जा रहा है। इस रेजोल्यूशन को प्रमोट कर रहे हैं सेक्रेटरी जनरल यूनाइटेड नेशंस के एंटोनियो गुटेरेस साहब। सबसे खास बात यहाँ पे यह है कि इस रेजोल्यूशन को रशिया ने भी अडॉप्ट किया है। इस रेजोल्यूशन में भी कहीं पे भी वॉर, इन्वेजन और कॉन्फ्लिक्ट नहीं लिखा। चूँकि रशिया ने इस रेजोल्यूशन को अडॉप्ट किया, मतलब कहीं ना कहीं रशिया भी ऐसा लग रहा है कि शायद जंग से थक गया है और ओवरऑल जंग रोकना चाहता है। लेकिन ग्राउंड लेवल पे सिचुएशन अलग नजर आती है। इस रेजोल्यूशन के पास होने के बाद भी व्लादिमीर पुतिन की तरफ से एक बड़ा ही इंटेंस अटैक लॉन्च हुआ है लुहांस्क नाम के शहर में। अभी रिसेंटली देखा जाए तो एंटोनियो गुटेरेस साहब कीव भी गए थे, मॉस्को भी गए थे। कीव में वोलोदिमीर जेलेंस्की से बात की और मॉस्को में व्लादिमीर पुतिन से बात की। और बातचीत के बाद ओवरऑल बहुत तेजी से यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में चीजों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन रिसेंटली संडे को एक बड़ी न्यूज निकल के आ रही है कि 60 लोगों की मृत्यु हो गई लुहांस्क में। रशियन सिक्योरिटी फोर्सेज ने अपने अटैक को इंटेंसिफाई किया। देखिए अब क्या है ना, रशिया जिन इलाकों को जीत चुका है उनके ऊपर अपना कब्जा जमा के बाहर निकलना चाहता है। यूक्रेन किसी भी सिचुएशन में ये नहीं मानेगा कि ये मारियोपोल और जो डोनेट्स और वगैरह जो इलाके हैं ये हम रशिया को दे रहे हैं, नहीं, वो यूक्रेन की सोवरेनिटी के लिए बड़ी बात हो जाएगी, इसलिए यूक्रेन लगातार लड़ रहा है। तो कहीं से भी ये वॉर थमता नजर नहीं आ रहा है, रुकता नजर नहीं आ रहा है। और रिसेंटली ही विक्ट्री डे परेड हुई, उसमें पुतिन जी ने ट्रांस मतलब पार्टिसिपेट किया। विक्ट्री डे परेड मतलब सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जब नाजीज की फोर्सेज आ रही थी, जर्मन फोर्सेज आ रही थी यूएसएसआर पर अटैक करने के लिए, तो जब यहाँ पे नाजीज जर्मन को हरा दिया था रशियंस ने, उस दिन को मार्क करने के लिए विक्ट्री डे मनाया जाता है, आप कह लो रशिया के अंदर। जब कभी भी आप रशिया में रेड स्क्वायर नाम का जो उनका प्लेस है, जो क्रेमलिन है जहाँ से उनका एडमिनिस्ट्रेशन चलता है, हालाँकि मिनिस्टर्स ऐसा बताया जाता है कहीं और बैठते हैं, प्रेसिडेंट वगैरह कहीं और बैठते हैं, बट आप रेड स्क्वायर में जाओगे ना तो वहाँ पे समाधि लगी हुई है, ठीक है ना, और उस समाधि में कुछ ऐसे सोल्जर्स के नाम भी लिखे हुए हैं, अननोन सोल्जर्स के, कुछ के नाम लिखे हैं और वैसे तो अननोन सोल्जर्स भी लिखा हुआ है। मैं जब वहाँ पे गया था तो वहाँ पे एक रशियन से मैंने बात की थी, तो उस रशियन ने बड़े ही, आप कह सकते हो, ट्रांसलेटर के थ्रू बता रहा था, जो कि मुझे रशियन समझ में नहीं आ रही थी, उसको इंग्लिश समझ में नहीं आ रही थी, लेकिन ट्रांसलेटर के थ्रू उसने बड़े ही ऑनर से बताया कि ये हमारे वो सोल्जर्स हैं जिन्होंने विक्ट्री डे के दिन जान दी थी और ओवरऑल ये नाजीज को, मतलब जर्मन्स को हराया था। तो उनके अंदर, मतलब रशियंस के अंदर एक बड़ा ही नेशनल आइडेंटिटी फीलिंग वाला हिसाब है जब भी वो विक्ट्री डे की बात करते हैं। तो विक्ट्री डे के मोमेंट को इस्तेमाल करके यहाँ पे पुतिन ने क्या बोला कि भाई हमने उस समय पे भी जर्मन्स को हराया था और आज की डेट में जो रशियन ट्रूप्स कर रहे हैं वो अपने मदरलैंड को डिफेंड कर रहे हैं। मतलब बेसिकली यूक्रेन वॉर को भी यहाँ पे व्लादिमीर पुतिन ने कर दिया जस्टिफाई। डीमिलिटराइजेशन और डीनाजिफिकेशन वाला जो व्लादिमीर पुतिन का स्टांस है वो उन्होंने यहाँ से फिर से रिइटरेट कर दिया।
यूक्रेन की बात की जाए तो इनको लगातार वेस्टर्न सपोर्ट मिल रहा है, फाइनेंशियल और मिलिट्री एड मिल रहा है और लगातार यहाँ पे लड़ाई चली जा रही है। भले ही रशिया ने बहुत सा इलाका यूक्रेन का कब्जा लिया है, बट कहीं ना कहीं रशियन फोर्सेस थोड़ा बैक फ्रंट पे भी आई है बहुत बार इस वॉर के दौरान। तो अगर ये वॉर सही समय पे नहीं रुका तो तीसरे वर्ल्ड वॉर की तरफ जा सकता है। अगर वेस्टर्न फोर्सेस यहाँ पे इन्वॉल्व हुई तो रशिया की मिलिट्री तो देखिए इस समय में बढ़ने की हालत में है नहीं, काफी नुकसान पहुँच चुका है यूक्रेन की वॉर में रशियन मिलिट्री को। तो एक ही ऑप्शन बचेगा, वो है न्यूक्लियर वेपन्स। और हम पहुँच जाएँगे उस डेंजरस मूवमेंट पे जो डेंजरस मूवमेंट हमारे सामने 1962 की क्यूबन मिसाइल क्राइसिस में आया था, जब यूएसएसआर और यूएसए दोनों ही अपने न्यूक्लियर मिसाइल्स को तान के बैठ गए थे। सिचुएशन को उस समय पे डिफ्यूज कर दिया गया था। इस समय पे भी सिचुएशन को डिफ्यूज करने की जरूरत है, इस वॉर मशीन को बंद करने की जरूरत है, पीसफुल सॉल्यूशन को ढूँढने की जरूरत है। यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल बड़ी मेहनत कर रहे हैं इस चीज पे, हम यही उम्मीद कर सकते हैं कि जल्दी से जल्दी इसका सॉल्यूशन निकल आए। फिर भाई alarm bells, Sikh separatism is now feeble but vigilance is essential. तो भैया हिमाचल प्रदेश असेंबली कॉम्प्लेक्स धर्मशाला में सिख सेपरेटिज्म के पोस्टर हमको नजर आए। कुछ इमेजिनरी खालिस्तान के पोस्टर वहाँ पे लगा दिए गए गेट कॉम्प्लेक्स के ऊपर, वहाँ पे कुछ स्लोगन्स वगैरह लिख दिए गए। जो स्टेट के पुलिस चीफ है उन्होंने एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई है और हिमाचल प्रदेश के बॉर्डर्स पे, हिमाचल प्रदेश में इलेक्शन देखिए आने ही वाले हैं, तो हिमाचल प्रदेश में खालिस्तानी एजेंडा को उठा दिया गया। पंजाब में भी आप कह सकते हो कि एक टेरर अटैक को अवर्ट किया गया है, ऐसा बताया गया है। दो मेन जो कि खालिस्तानी सिंपथाइजर्स हैं वो तरन तारन डिस्ट्रिक्ट में एक्सप्लोजिव्स के साथ पाए गए। शायद कोई टेररिस्ट अटैक किया जाने वाला था जिसको सही समय पे यहाँ पे रोक दिया गया। तो कुल मिला के आप कह सकते हो कि पॉलिटिक्स ओवरऑल शुरू हो चुकी है। चूँकि हिमाचल प्रदेश में इलेक्शन होने वाले हैं तो कांग्रेस आप ये बीजेपी के अगेंस्ट खत्म हो गए। पंजाब के इलेक्शंस के समय पे भी एक खालिस्तानी मुद्दा उठाया गया, तो खालिस्तानी मुद्दा एक काफी सेंसिटिव टॉपिक बन के यहाँ पे आया है। ये सबको पता है कि इस खालिस्तानी सेपरेटिज्म को पाकिस्तान बैक एंड से सपोर्ट करता है और बहुत लंबे समय से हम इस खालिस्तानी मुद्दे को दबा के रख पाए हैं। लेकिन एक समय ऐसा था जब खालिस्तानी मुद्दा बहुत तेजी से उठा था। इंदिरा गांधी जी का जो असैसिनेशन हुआ था उससे पहले और थोड़ा बाद के टाइम में। अब हमारी ये प्राइम मिनिस्टर असैसिनेट हो सकती है, हमारे बहुत सारे पुलिस के लोग यहाँ पे मारे जा चुके हैं, बहुत सारे सिख कम्युनिटी के लोग यहाँ पे मारे जा चुके हैं। तो हमने काफी सेक्रीफाइसेस के बाद जैसे तैसे करके इस खालिस्तानी मुद्दे को शांत किया है। ये फिर से यहाँ पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। कुछ लोग फिर से इसको भड़काने की कोशिश कर रहे हैं, चीजों को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो पॉलिटिकल एक्टर्स को, कम्युनिटी को सामने आना चाहिए और ओवरऑल इस मुद्दे को बढ़ने से रोकने की जरूरत है, इंक्लूसिवनेस की फीलिंग लाने की जरूरत है। ये जो खालिस्तानी मुद्दा ये क्या बोलता है कि हम रेफरेंडम कराएँगे पंजाब के अंदर और पंजाब को एक अलग कंट्री बना देंगे। लेकिन ऐसा देखिए होने वाला तो देखो यहाँ पे है नहीं। जो सिख डायस्पोरा है, जो सिख पॉपुलेशन है पंजाब के अंदर, वो भी ओवरऑल इस पर्टिकुलर एजेंडा को मतलब नहीं मानती, सपोर्ट नहीं देती। लेकिन ये जो फार्म लॉस के अगेंस्ट एजिटेशन हुआ है उस समय पे सिख लीडर्स के अंदर काफी आप कह सकते हो अलूफनेस आ गया है, सेग्रीगेशन आ गया है, आइसोलेशन आ गया है। तो उसके चलते आप देखोगे कि खालिस्तानी लोग क्या करते हैं कि भाई सिख पॉपुलेशन को बोलते हैं कि देखो भारत सरकार तुम्हारे खिलाफ कितना कुछ कर रही है, तुमको परेशान कर रही है, तुम भारत सरकार के खिलाफ आर्म्स उठाओ, सड़कों पे आ जाओ। इस प्रकार की चीजें, इस प्रकार का प्रोपोगंडा खालिस्तानी एलिमेंट्स फैलाते हैं। फॉरेन से इनकी फंक्शनिंग होती है। यूएस, कनाडा, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया में जो सेटल्ड इन्फ्लुएंशियल पंजाबीज हैं, इनको अफेक्ट करके इंडिया के अंदर आप कह लो गलत भावनाओं को फैलाने की कोशिश की जा रही है। फिर यहाँ पे बीजेपी को क्रिटिसाइज किया जा रहा है कि भाई बीजेपी रिलीजियस माइनॉरिटीज को दबा रहा है, तो यहाँ पे सिख माइनॉरिटीज भी सेग्रीगेट हो रही है, इस प्रकार की बातें यहाँ पे बताई गई हैं। प्रोपोगंडा चल रहा है सिख कम्युनिटी के अगेंस्ट, और ये प्रोपोगंडा के थ्रू खालिस्तानी अपने कह लो you know propaganda को फैलाना चाहते हैं, रेफरेंडम की चीज को आगे लेके जाना चाहते हैं। हालाँकि रेफरेंडम कोई सपोर्ट नहीं करता, लेकिन देखिए अभी रिसेंटली पंजाब में वायलेंस हुआ था, ठीक है ना, ये जो शिवसेना बाल ठाकरे है, इसने काफी बवाल कर दिया था। बवाल क्या कर दिया था, अब खालिस्तानी फाउंडेशन डे को मनाया जा रहा था, तो उन्होंने एक एंटी मतलब आप कह लो खालिस्तानी फाउंडेशन रैली निकाल दी, तो निहांग सिख सड़कों पर उतर आए, काफी अच्छा खासा बवाल हो गया, पुलिस वालों को चोट आई। फिर हिमाचल प्रदेश असेंबली में जो हुआ, फिर पंजाब के अंदर तरन तारण डिस्ट्रिक्ट में जो एक्सप्लोजिव्स मिले हैं, ये सब चीजें कहीं ना कहीं बताते हैं कि ये जो सिख सेपरेटिज्म को जगाने की कोशिश की जा रही है, इसको इंक्लूसिव तरीके से भारत सरकार को ऑर्गेनाइज तरीके से अभी ही रोक देना चाहिए। ये ओवरऑल इस आर्टिकल में बताया जा रहा है। ठीक है भाई, चलिए अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं, वो है powering up after the power crisis shock. तो यहाँ पे ऑथर अजय शंकर साहब क्या बोल रहे हैं कि जो Power crisis है इसने हमें सरप्राइज कर दिया। अजय शंकर साहब डिस्टिंग्विश्ड फेलो हैं the energy and resources institute में। बहुत लंबे समय तक इन्होंने पावर मिनिस्ट्री में काम किया, इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 के रिफॉर्म्स के साथ ये जुड़े रहे हैं। जो आइडियाज यहाँ पे अजय शंकर साहब दे रहे हैं काफी अच्छे आइडियाज हैं, ध्यान से सुनिएगा। तो इनका बोलना है कि भाई जो Power crisis आई इसने सबको सरप्राइज कर दिया। तो ऐसा क्या हो गया कि चीजें इतनी गड़बड़ा गई, इतनी इलेक्ट्रिसिटी कट यहाँ पे हो रही है। अगर आप देखो तो हम पिछले कुछ सालों से सरप्लस कैपेसिटी में थे, अच्छी खासी इलेक्ट्रिसिटी हम पैदा कर रहे थे, तो एकदम से इस बार ऐसा क्या हुआ कि इलेक्ट्रिसिटी के इतने कट्स होने लगे। कोल और गैस पावर प्लांट्स में कोल है ही नहीं, गैस है ही नहीं, ये नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स में बदल गए। एकदम से जो इलेक्ट्रिसिटी डिमांड में इंक्रीज आया, इसके लिए हम लोग पहले से तैयार क्यों नहीं थे, ये एक सवाल यहाँ पे पूछा जा रहा है। वैसे मैं बता दूँ कि ये प्रॉब्लम केवल इंडिया के अंदर नहीं आई थी, ये चाइना के अंदर भी आई थी। चाइना में भी इलेक्ट्रिसिटी कट्स हुए थे, चाइना के भी कोल पावर प्लांट्स में कोयला कम पड़ गया था, वही चीज इंडिया के अंदर हुई। अब एकदम से कोविड नाइनटीन के लॉकडाउन के बाद जब इकोनॉमिक रिकवरी हुई और ऐसी खतरनाक हीट वेव्स आई कि इलेक्ट्रिसिटी के एयर कंडीशनर्स, फ्रिज वगैरह ज्यादा चलने लगे, तो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन जब बढ़ा तो हम यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी देने की हालत में थे नहीं। हम मतलब ओवरऑल एज अ कंट्री की बात कर रहे हैं। तो फिर सरकार ने कुछ इमरजेंसी मेजर्स लिए, पैसेंजर ट्रेन को कैंसिल किया और इनसे बोला कि भैया रेलवेज की ज्यादातर ट्रेनें कोयला लेके जा रही थी, कोयले को पावर प्लांट्स तक पहुँचा रही थी ताकि पावर को यहाँ पे पैदा किया जा सके। मतलब सरकार ने भी इमरजेंसी मोड में रिस्पॉन्ड किया है और बहुत सारी जगहों पे जो इलेक्ट्रिसिटी कट्स हो रहे थे वो रिवर्स भी हुए हैं। अब इलेक्ट्रिसिटी आनी शुरू भी हो गई है। अगर आप देखोगे तो यूपी में, मतलब मेरे घर के ही आसपास बहुत दिनों तक इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रही थी, अब थोड़ी बहुत आने लगी है, उतने कट्स नहीं हो रहे हैं। तो अब यहाँ पे अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी तय की जाए तो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का इतना कटना? चूँकि देखो लोगों को तो प्रॉब्लम हुई है। तो इलेक्ट्रिसिटी एक्ट को अगर आप खंगालते हो तो डिस्ट्रीब्यूशन लाइसेंसी जो कंपनी है ना, जो डिस्कॉम होता है, पावर डिस्ट्रीब्यूशन जो कंपनी होती है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है क्या कि भाई राउंड द क्लॉक इलेक्ट्रिसिटी को कंज्यूमर्स तक पहुंचाना। और इसके लिए इस पर्टिकुलर पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी को पहले तो ये एसेस करना पड़ता है कि पावर की डिमांड क्या है। इनको ये एसेस करना पड़ता है कि क्या फ्यूचर में पावर की डिमांड बढ़ सकती है, क्या फ्यूचर में पावर की डिमांड कम हो सकती है, और एडवांस में ही इस पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी को ऑर्डर्स प्लेस करने पड़ते हैं पावर जनरेशन कंपनी के साथ। जैसे national thermal power corporation limited को ऑर्डर देना पड़ेगा कि भाई हम आपसे इतना मेगावाट एनर्जी खरीदेंगे। नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन क्या करेगा कि जितनी डिमांड इसके पास आ रही है इसके रिस्पेक्ट में कोल के ऑर्डर्स प्लेस करेगा, चाहे वो कोल इंडिया लिमिटेड से करे, चाहे वो किसी प्राइवेट कोल माइन से करे, चाहे देश के बाहर से कोयला इंडिया के अंदर इंपोर्ट करे। तो ये पूरी की पूरी पावर सप्लाई की चेन आपको नजर आ रही है। इस चेन में अगर कहीं पे भी कमी पड़ गई तो प्रॉब्लम हो सकती है, जो प्रॉब्लम इस बार हमको यहाँ पे देखने को मिली है। कहीं ना कहीं डिस्कॉम से गलती हुई है, कहीं ना कहीं पावर प्रोड्यूसर से गलती हुई है, पावर सप्लाई चेन में प्रॉब्लम्स हुई है, सब इस पूरी की पूरी क्राइसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। हम पूरे का पूरा इल्जाम पावर डिस्कॉम्स के ऊपर मत्थे नहीं मार सकते। अब पावर डिस्कॉम्स की बात की जाए तो पावर डिस्कॉम्स काम करते हैं स्टेट इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन के अंदर। यहाँ पे देखिए कुछ प्रॉब्लम्स निकल के आ रही हैं। एक बड़ी जेन्युइन प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पे जो पावर डिमांड है ये बहुत हद तक अनप्रिडिक्टेबल है, अनप्रिडिक्टेबल पावर डिमांड है। हम आज की डेट में बहुत हद तक रेन्यूएबल एनर्जी के ऊपर बैंक कर रहे हैं, विंड पावर को पैदा करना, सोलर पावर को पैदा करना। एकदम से मान लो पावर की डिमांड बढ़ी तो हमारे पास जो रेन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी है, जैसे विंड पावर हो गई, गैस पावर हो गई, सॉरी गैस पावर तो नहीं बोलना चाहिए, विंड पावर और सोलर पावर हो गई, तो विंड और सोलर पावर से हो सकता है कि हम इंक्रीज डिमांड को पूरा ना कर पाए, तो हमारे पास बैकअप पावर भी होना चाहिए। और अगर हमारी बैकअप पावर कोल है और कोल पावर प्लांट को हमने बंद कर रखा है कुछ दिनों से, तो एकदम से वो पावर प्लांट शुरू नहीं हो सकता, उसको कम से कम 10 से 15 दिन लग जाएँगे प्रोडक्शन कैपेसिटी अचीव करने में। तो यहाँ पे चीजों को एक बैलेंस पे रख के चलना पड़ेगा, कोल पावर प्लांट्स को फंक्शनिंग मोड में रखना पड़ेगा। इसके लिए पावर जनरेटर्स, पावर डिस्कॉम्स और साथ साथ स्टेट की जो इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशंस होते हैं ना, इनको भी ग्राउंड लेवल पे एक्टिव रहना पड़ेगा। स्टेट के रेगुलेटरी कमीशंस को इन डिमांड्स को एसेस करना पड़ेगा कि आगे आने वाले समय में कितनी पावर डिमांड आ सकती है, क्या पावर डिमांड में एक बड़ा पीक देखने को मिल सकता है।
रिलायबल सप्लाई को मेंटेन करने के लिए। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये जानना है कि कब कितनी पावर की जरूरत पड़ेगी। अगर आप ये नहीं जान पाते हो, अगर इसमें आपके साथ एंड पे कोई भी गलती हो रही है, तो जिस तरीके की परेशानी अभी देखने को मिल रही है उस तरीके की परेशानी आगे भी देखने को मिल सकती है। फिर यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि कुछ रिजर्व अरेंजमेंट्स भी होने चाहिए, कुछ प्राइवेट कैपिटल डीजल जनरेशन के पंप सेट्स भी आपके ओवरऑल लगे रहने चाहिए, ताकि मान लो एकदम से पावर पीक आता है और हमें कुछ जगहों पे इलेक्ट्रिसिटी कट करनी पड़ जाती है, तो हॉस्पिटल्स, स्कूल्स और वो इंस्टीट्यूशंस जहां पे इमरजेंसी बेसिस पे इलेक्ट्रिसिटी पहुंचानी है, हम किसी इमरजेंसी मैकेनिज्म से पहुंचा पाए। फिर at the same point of time advance में ही हमें कोल इंडिया और इंडियन रेलवेज को बताना पड़ेगा कि भाई कितना कोयला पैदा करना है, कितना कोयला कहां से कब ट्रांसफर करना है, क्योंकि जब परेशानी आपके सर पे आके खड़ी उसके बाद आप चीजें करना शुरू करोगे तो चीजें प्रॉब्लमेटिक हो जाएंगी। प्लस भाई एक बड़ी चीज यहां पे जो करने की जरूरत है वो ये है कि आप समय के हिसाब से इलेक्ट्रिसिटी का टैरिफ बुक करो, ठीक है ना। जिस समय पे इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड ज्यादा है उस समय पे इलेक्ट्रिसिटी को यूज करने की जो कॉस्ट है वो भी ज्यादा होना चाहिए। जैसे मान लो इलेक्ट्रिसिटी की एक यूनिट पांच रुपए की आती है, अब गर्मियों के समय पे दिन में मान लो बहुत पीक डिमांड है, बहुत सारे एसी चल रहे हैं, तो उस समय पे आप इलेक्ट्रिसिटी का टैरिफ नौ रुपए पर कर दो और शाम के समय पे, रात के समय पे चार रुपए प्रति यूनिट कर दो, क्योंकि रात के समय पे उतनी डिमांड नहीं होती, इंडस्ट्रीज, फैक्ट्री वगैरह बंद होती है। तो ऐसे केसेस में क्या होगा कि भाई समय के अनुसार, समय के अनुसार आपकी इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड डिफाइन होने लगेगी। तो इस प्रकार की चीजों को इंडिया में करने की जरूरत है, लेकिन ये तब वैलिड होगा जब आप एक सस्टेनेबल और आप कह सकते हो एश्योर्ड और कंटिन्यूस सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी दे पाओ। तो तब क्या होगा, बहुत सारी इंडस्ट्रीज जो कि दिन के समय पे अपनी इलेक्ट्रिसिटी यूज करती थी, थोड़ी बहुत इलेक्ट्रिसिटी रात में नॉइज कैंसिलेशन करके वो रात के समय पे इस्तेमाल करेंगे कम इलेक्ट्रिसिटी का टैरिफ देने के लिए। तो दिन में जो पीक डिमांड नजर आ रही है ना इलेक्ट्रिसिटी की, उसको हम थोड़ा स्टेबलाइज कर सकते हैं। मतलब दिन में समय के अनुसार इलेक्ट्रिसिटी के टैरिफ को रखना, जिसके हिसाब से पीक डिमांड के समय पे लोग थोड़ा कम इलेक्ट्रिसिटी को खर्च करें, एसी के टेम्परेचर को कुछ बढ़ा के रखें, मशीन्स वगैरह का कम इस्तेमाल किया जाए। मतलब आप चीजों को स्ट्रीमलाइन कर रहे हो, आप एक समय की पीक डिमांड पे इलेक्ट्रिसिटी कट्स को अवॉइड कर रहे हो और उस पीक डिमांड को रैशनलाइज करके over the course of day segregate करने की कोशिश कर रहे हो, ताकि एकदम से आपकी इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड के ऊपर प्रेशर ना आ जाए। ये सब बातें यहाँ पे ओवरऑल बताई जा रही हैं। फिर एक प्रॉब्लम ये भी बताई जा रही है कि ये जो डिस्कॉम्स है, पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है, ये ओवरऑल आगे से पावर तो खरीद लेती हैं लेकिन लेट पेमेंट करती हैं। तो एनटीपीसी से पावर खरीदी इन पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज ने, ठीक है ना, तो पेमेंट लेट आएगी। लेकिन पेमेंट लेट आना एक वजह है, but it is not the only reason, क्योंकि कहीं ना कहीं एनटीपीसी, कोल इंडिया इस प्रकार की कंपनीज के पास कैश की कोई कमी नहीं होती। They are supported by a lot of financing agreements. तो ऑब्वियसली बात है कैश की कमी होना एक बड़ी चीज नहीं है, लेकिन हाँ पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज को अगर हम लोग एफिशिएंट बना पाए, अगर हम लोग फाइनेंशियली सस्टेनेबल बना पाए, तो that will be, आप कह सकते हो कि आप Holistic solution, sustainable solution. फिर एक ऑप्शन यहाँ पे ये दिया गया कि भाई गैस बेस्ड पावर जनरेशन आप कर सकते हो। देखो वो कंज्यूमर्स जो बड़े रेट पे इलेक्ट्रिसिटी खरीद सकते हैं, जैसे कि नॉर्मल आदमी पांच रुपए प्रति यूनिट इलेक्ट्रिसिटी खरीद रहा है, जिस इंसान के पास इतना पैसा है कि वो पंद्रह रुपए प्रति यूनिट पे इलेक्ट्रिसिटी खरीद सकता है, उसके लिए स्पेसिफिक गैस जनरेशन वाले पावर प्लांट्स लगाए जा सकते हैं, पंद्रह से बीस गीगावाट के, छह से आठ गीगावाट के। और ये जो गैस वाले पावर जनरेशन प्लांट्स हैं, ये जो हाई एंड के कस्टमर्स हैं जो कि बढ़े हुए चार्जेस पे इलेक्ट्रिसिटी अफोर्ड कर सकते हैं, उनको गैस बेस्ड प्रोडक्शन पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जा सकती है। देखिए गैस वाली जो इलेक्ट्रिसिटी होती है वो महंगी होती है, कोयले वाली होती है सस्ती। तो कोई गैस वाली इलेक्ट्रिसिटी खरीद सकता है, उसके लिए अलग से गैस प्लांट लगवा दो, उससे ज्यादा पैसा ले लो और उसको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर दो। तो इससे क्या होगा कि जो सस्ती इलेक्ट्रिसिटी है वो ज्यादा नीडेड लोग जो ज्यादा पैसा खत्म नहीं कर सकते उनको दी जा सकती है। हालांकि अमीर भी यही बोलेंगे कि हमको कोयले वाली चाहिए, हम गैस वाली नहीं लेंगे। तो ये ओवरऑल इस आर्टिकल में था। और आज का आखिरी आर्टिकल है dissonance in Indo German ties. Basically यहाँ पे जो पीएम की विजिट हुई है जर्मनी में, इससे क्या फर्क आया, कुछ फर्क आया नहीं आया। तो यहाँ पे वही बोल बच्चन टाइप की बातें दे रखी हैं कि भाई जितने भी यूरोपियन कंट्रीज हैं वो सब मिलके मॉस्को के ऊपर सैंक्शंस लगा रही हैं, यूक्रेन को मिलिट्री एड सप्लाई कर रही हैं, और इस बीच में इंडिया का जो रिस्पॉन्स है रशिया के प्रति वो बहुत हद तक न्यूट्रल है। हम अपने डिफेंस परचेजेस भी कर रहे हैं रशिया से, हम अपने ऑयल परचेजेस भी कर रहे हैं रशिया से, तो कहीं इससे यूरोपियन कंट्रीज हमसे नाराज तो नहीं हो पाएंगी। फिर ओवरऑल ऑथर यहाँ पे ये भी बोल रहे हैं कि हमारे जयशंकर साहब ने इंटरनेशनल मीडिया में यूएस में जाके कुछ बहुत ज्यादा एंटी यूरोपियन वो कमेंट्री दे दी। जैसे बीच में जयशंकर साहब ने यूएस में एक जर्नलिस्ट के सवाल पूछे जाने पे क्या बोल दिया कि जितना एक महीने में इंडिया गैस इंपोर्ट करता है, एनर्जी इंपोर्ट करता है रशिया से, उतनी तो एक दोपहर में यूरोप इंपोर्ट कर लेता है। तो अब इस प्रकार के जो स्टेटमेंट्स हैं वो यूरोपियन कंट्रीज को हर्ट कर सकते हैं। चूंकि यूरोप और वेस्टर्न कंट्रीज मिलके एक ग्रुप बना रहे हैं रशिया के अगेंस्ट, तो इंडिया अगर बहुत ज्यादा रशिया के सपोर्ट में रहेगा तो कल की डेट में वेस्टर्न कंट्रीज इंडिया के ऊपर भी सैंक्शंस डाल सकती हैं। तो ये हमारी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी के अगेंस्ट चला जाएगा, हमारे इंटरेस्ट के अगेंस्ट चला जाएगा। मतलब जयशंकर साहब के जो ओपन स्टेटमेंट्स थे उनकी थोड़ा बहुत इनडायरेक्ट तरीके से मरिया डिसूजा यहाँ पे निंदा कर रही है। इनका एक्चुअली में ये बोलना है कि इंडिया को यहाँ पे एक बैलेंस चला के चलना चाहिए। नो डाउट हम रशिया के साथ रिश्ते अच्छे कर रहे हैं, बट ऐसे स्टेटमेंट्स भी नहीं देने हैं कि यूरोप के साथ हमारे रिश्ते खराब हो जाएं। इनको कोई ये बताए कि ऐसे स्टेटमेंट किसी ने भी नहीं दिए हैं। भारत सरकार का पूरा एम है कि भाई वो यूरोपियन कंट्रीज के साथ रिश्ते अच्छे रखें, इसलिए हमारे मोदी जी यूरोपियन दौरे पे निकले हैं। सबसे पहले गए वो जर्मनी, उसके बाद वो गए डेनमार्क, उसके बाद वो गए फ्रांस और उसके बाद वो इंडिया वापस आए। और आगे आने वाले समय में भी जर्मनी का जो सेकंड दौरा है, जो सेकंड लेग है, वो यहाँ पे शुरू होगा।
ओलाफ शोल्स के साथ जो डिस्कशन हुआ है, भले ही रशिया के स्टैंड को लेके ओलाफ शोल्स और मोदी जी की बिल्कुल एक टोन ना रही हो, लेकिन उसके बावजूद भी जर्मनी की तरफ से हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए ओवरऑल फाइनेंशियल कमिटमेंट्स मिले हैं और एक मल्टी डायमेंशनल कनेक्टिविटी के प्रति बातचीत भी हुई है। जो डाइवर्जेंस डेमोक्रेसी को लेकर दिखाया जा रहा है इंडिया के प्रति उतना है नहीं, और आगे आने वाले समय में यूक्रेन वॉर में हो सकता है इंडिया अपना स्टांस भी बदले। अच्छा, यूरोपियन कंट्रीज इंडिया को यह बोल रही कि आप डेमोक्रेसी को बचाने में मदद करो, लेकिन इंडिया अपने इंटरेस्ट के बेसिस पे काम कर रहा है। तो जैसे कि अब जर्मनी है, अगर जर्मनी और यूरोपियन ग्रुप में इंडिया आता है तो हम डेमोक्रेटिक स्टैंड को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी हमारे लिए यह है कि हम अपने सेल्फ इंटरेस्ट को देखें और रशिया के साथ एंगेज करके हम इसी सेल्फ इंटरेस्ट को देख रहे हैं। म्यांमार की जनता के साथ कोऑपरेट करके, म्यांमार के मिलिट्री कूप को ना क्रिटिसाइज करके भी ओवरऑल हम डेमोक्रेसी के साथ खड़े नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन हमने सेल्फ इंटरेस्ट में खड़े नजर आ रहे हैं। बस एक एग्जाम्पल है जहां पे हमने डेमोक्रेसी को प्रॉपरली सपोर्ट किया, वो तालिबान के साथ एंगेजमेंट ना करके, हमने तालिबान के साथ प्रॉपर तरीके से एंगेजमेंट नहीं किया, लेकिन म्यांमार की जनता के साथ हम सपोर्ट कर रहे हैं। ओवरऑल हम यहाँ पे रशिया के साथ खड़े नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पे जो इंडिया का स्टांस है वो केस टू केस बेसिस पे वेरी कर रहा है। हम अंधों की तरह काम नहीं कर रहे हैं कि मुंह बंद करके डेमोक्रेसी को सपोर्ट करने लगे और ये भूल गए कि हमारा इंटरनेशनल जो इंटरेस्ट है आईआर में वो कहां पे है, और जहां पे हमारा इंटरनेशनल इंटरेस्ट डेमोक्रेसी से अलग जाके नजर आता है हम वहां पे अलग जाते हैं, जहां पे डेमोक्रेसी की फेवर में नजर आता है हम फेवर। जैसे फॉर एग्जांपल तालिबान में डेमोक्रेसी नहीं है, बहुत हद तक ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रहे हैं, तो इंडिया ओपनली तालिबान के साथ एंगेज नहीं कर रहा है, लेकिन लोगों के पास मदद भेज है। तो बस यही बता रही है ऑथर यहाँ पे कि इंडिया ने प्रोएक्टिवली अगर यूरोपियन कंट्रीज के साथ इंगेज नहीं किया, रशिया के साथ इन्वॉल्व रह गया, डेमोक्रेसी के प्रति अपना इंटरेस्ट नहीं दिखाया, तो कल की डेट में ये यूरोपियन कंट्रीज भी इंडिया को सेग्रीगेट कर सकती हैं, अलग कर सकती हैं, अलायंस में नहीं ले सकती हैं। तो इस प्रकार की कुछ बातें यहाँ पे बोली गई। वैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया, कोई बहुत कंक्रीट पॉइंट नहीं है अलग से जो कि मैं आपके साथ डिस्कस करूँ। तो thank you for watching friends. Video पे लाइक और शेयर का बटन दबा देना, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। I hope आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर में मजा आया हो। Have a great day friends, good bye. ध्यान रखिए अपना, हो सके तो ज्वाइन बटन और सुपर thanks button दबा के जाइएगा। Have a great.